मेरे पहरे देश्वासियों अपसे कुछ दिनों बात एक जुलाई को हम नेशनल डॉक्टर्स डे मनाएंगे ये दिन देश के महान चिकित्सक और स्टेश में डॉक्टर बीसी राय की जन्मिजेंति को समर्पित है कोरोना काल में डॉक्टर्स के योगदान के हम सब आभारी है हमारे डॉक्टर्स ने अपनी जान की परवान न करते हुए हमारी सेवा की हैं इसलिए इस बार नेशनल डॉक्टर्स डे और भी खास हो जाता है साथियों मेडिसिन की दुनिया के सबसे सम्मानित लोगों में से एक हिपोक्रेट्स ने कहा था वहां मानवता के लिए भी प्रेम होता है डॉक्टर्स इसी प्रेम की सक्ति से ही हमारी सेवा कर पाते हैं इसलिए हमारा ये दाइत्व है कि हम उतने ही प्रेम से उनका धन्यवाद करें उनका होस्ला बढ़ाए वैसे हमारे देश में कई लोग ऐसे भी हैं जो डॉक्टर्स की मदद के लिए आगे बढ़कर काम करते हैं स्री नगर से एक ऐसे ही प्रेयास के बारे में मुझे पता चला यहां डल जिल में एक बोट एम्बूलन्स सर्विस की शुरुआत की गई इस सेवा को स्री नगर के तारिक एहमद पतलू जी ने शुरू किया जो एक हाउसबोट ओनर है उन्होंने खुद भी कोविड-19 से जंग लड़ी है और इसी से उन्हें एम्बूलन्स सर्विस शुरू करने के लिए प्रेयरित किया उनकी इस एम्बूलन्स से लोगों को जागूत करने का भियान भी चल रहा है वो लगातार एम्बूलन्स से एनॉंसमेल्ट भी कर रहे हैं कोशिश यही है कि लोग मास्क पहनने से लेकर दूसरी हर जरूरी सावधानी बढ़ते हैं मेरे पहारे देशवासियों अपसे कुछ दिनों बाद एक जुलाई को हम नेशनल डॉक्टरस डे मनाएंगे ये दिन देश के महान चिकित्सक और स्टेश में डॉक्टर बीसी राय की जन्मिजेंति को सबर्पित है कोरोना काल में डॉक्टरस के योगदान के हम सब आभारी हैं हमारे डॉक्टरस ने अपनी जान की परवान न करते हुए हमारी सेवा की है इसलिए इस बार नेशनल डॉक्टरस डे और भी खास हो जाता है साथियों मेडिसिन की दुनिया के सबसे सम्मानित लोगों में से एक हिपोक्रेट्स ने कहा था वेरेवर दा आर्ट अप मेडिसिन इड़वर दर इस आउन्सो ए लव अफ हमारेटी यानि जहां आर्ट अप मेडिसिन के लिए प्रेम होता है वहां मानवता के लिए भी प्रेम होता है डॉक्टर्स इसी प्रेम की सक्ति से ही हमारी सेवा कर पाते हैं इसलिए हमारा ये दाइत्व है कि हम उतने ही प्रेम से उनका धन्यवात करें, उनका होस्ला बढ़ाएं। वैसे हमारे देश में कई लोग ऐसे भी हैं जो डॉक्टर्स की मदद के लिए आगे बढ़कर काम करते हैं। स्री नगर से एक ऐसे ही प्रयास के बारे में मुझे पता चला, यहां डल जिल में एक बोट एम्बूलन्स सर्विस की शुरुवारत की गई है। इस सेवा को स्री नगर के तारिक एहमद पतलू जी ने शुरू किया। जो एक हाउस बोट ओनर है। उन्होंने खुद भी कोवि 2019 से जंग लड़ी है और इसी से उन्हें एम्बूलन्स सर्विस शुरू करने के लिए प्रयरित किया। उनकी इस एम्बूलन्स से लोगों को जागूत करने का भियान भी चलता है। वो लगातार एम्बूलन्स से एनॉंसमेल्ट भी कर रहे हैं। कोशिश यही है कि लोग मा मास्क पहनने से लेकर दूसरी हर जरूरी सावधानी बढ़ते हैं।